Hello friends, welcome to my YouTube channel. And आज हम स्टार्ट कर रहे हैं MHI09 की सीरीज़, जिसमें हम इसके सभी चैप्टर्स कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे। जो भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस होंगे वो इसमें डिस्कस करेंगे। सो MHI09 भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन। फ्रेंड्स, मैं भी एम एम ए हिस्ट्री की स्टूडेंट हूँ, तो मुझे पता है जब हम डिस्टेंस से कोई भी सब्जेक्ट पढ़ते हैं तो हम सोचते हैं कि यूट्यूब पे कोई अच्छी सी वीडियो हमें मिले जिससे थोड़ी समझ हमें क्वेश्चन की लग सके। बट मैं भी ढूंढ रही थी तो मुझे भी ऐसी इतनी रेलेवेंट कोई वीडियो नहीं मिली, तो मैंने सोचा खुद ही पढ़ती हूँ एंड आपको भी थोड़ी हेल्प हो जाए इससे। So without wasting any time start करते हैं आज का first question and first lesson, जिसका नाम है राष्ट्र और राष्ट्रवाद। सो, जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो है राष्ट्र और राष्ट्रवाद के उभार को लेकर आधुनिकतावादी सिद्धांतों की व्याख्या करें। इसमें मेनली दो क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट लगे मुझे, जिसमें हमने राष्ट्र और राष्ट्रवाद के उभार की आधुनिकतावादी सिद्धांत पढ़ने हैं और एक गैर आधुनिकतावादी सिद्धांत पढ़ने हैं। तो जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो पढ़ते हैं, राष्ट्र और राष्ट्रवाद के उभार को लेकर आधुनिकतावादी सिद्धांत। मेनली तीन आधुनिकतावादी सिद्धांत हैं। फर्स्ट है एली कड्यूरी का आधुनिकतावादी सिद्धांत, दूसरा है गैलेनर का एंड तीसरा है टॉम नैन का। तो तीनों ही हम पढ़ेंगे। फर्स्ट है एली कड्यूरी का आधुनिकतावादी सिद्धांत। कड्यूरी ने इस सिद्धांत की स्थापना 1961 में की थी एंड इसके मुख्य तथ्य निम्नलिखित थे। उन्होंने राष्ट्रवाद को एक सिद्धांत के रूप में माना है। उन्होंने इसे आधुनिक यूरोप के बौद्धिक इतिहास में प्रभावशाली ढंग से अनुभव किया। उन्होंने अपने ग्रंथ में लिखा, राष्ट्रवाद का सिद्धांत 19वीं सदी के प्रारंभ में यूरोप आविष्कृत किया गया था। जो एली कड्यूरी थी उन्होंने कहा कि राष्ट्रवाद एक सिद्धांत है और उन्होंने कहा कि उन्होंने इसको अनुभव किया है यूरोप के बौद्धिक इतिहास में, प्रभावशाली ढंग से उन्होंने इसको अनुभव किया है। उन्होंने अपने ग्रंथ में लिखा है कि राष्ट्रवाद का सिद्धांत 19वीं सदी के प्रारंभ में यूरोप आविष्कृत किया गया था। उनके अनुसार ये राष्ट्रवाद की असंरचनात्मक व्याख्या है, जिसके अनुसार राष्ट्रवाद की जड़ें गहरी हैं, ना कि इसकी कोई ठोस संरचना है और ना ही विशेष शर्त है, परंतु ऐसा केवल यूरोपीय विचारों के विचारों तथा सिद्धांतों में ही था। जो एली कड्यूरी है इन्होंने अपना जो सिद्धांत दिया था ये सेवनटीन इन्होंने अपना सिद्धांत दिया था 1961 में, और इन्होंने कहा था कि ये एक सिद्धांत है और जिसे उन्होंने फील किया है बौद्धिक इतिहास में, ठीक है। और इन्होंने कहा था कि राष्ट्रवाद एक असंरचनात्मक व्याख्या है जिसकी गहरे जिसकी जो जड़ें हैं वो बहुत गहरी हैं, ना कि यह कोई ठोस संरचना है, ना इसकी कोई विशेष शर्त है, परंतु ऐसा केवल सिर्फ यूरोपीय विचारकों के विचारों और सिद्धांतों में ही था। सो जो दूसरा सिद्धांत है वो है गैलेनर का आधुनिकतावादी सिद्धांत। कडयूरी के सिद्धांत की तुलना में यह एक प्रभावशाली विकल्प गैलेनर द्वारा प्रस्तुत किया गया। उनके सिद्धांत में मुख्य बातें निम्नलिखित थी। गैलेनर के अनुसार राष्ट्रवाद का उदय कृषि से औद्योगिक विश्व के रूपांतरण में हुआ। गैलेनर कह रहे हैं कि जो राष्ट्रवाद का उदय है वो जब कृषि से औद्योगिक विश्व की तरफ रूपांतरण हो रहा था उस टाइम पे राष्ट्रवाद का उदय हुआ। उन्होंने राष्ट्रवाद को शक्ति तथा संस्कृति की नई अंतःक्रिया को सृजित करने वाले नए आर्थिक तथा उत्पादक बलों के सामने आने के रूप में देखा। उन्होंने राष्ट्रवाद को शक्ति और संस्कृति की नई अंतःक्रिया को सृजन करने वाले नए आर्थिक और उत्पादक बलों के सामने आने के रूप में देखा। मतलब जैसे इन्होंने बताया है कि जो राष्ट्रवाद है वो कृषि से जब हम औद्योगिक विश्व की तरह तरफ जा रहे थे उस टाइम पे जो भी शक्ति और संस्कृति की जो चेंजेस हो रहे थे, ठीक है, उसमें जो भी आधुनिक आर्थिक या फिर उत्पादक बल सामने आ रहे थे उसके रूप में उन्होंने इसको देखा है। तो गैलेनर का सिद्धांत उसी दृष्टिकोण से भौतिकवादी था, क्योंकि राष्ट्रवाद के उदय की आधारभूत प्रेरणा के रूप में इन्होंने विचार और सिद्धांत नहीं देखे। यह राष्ट्रवाद को नए आर्थिक बलों के संचालन के उत्पादन के रूप में देखते हैं। जैसे एली कडयूरी थी, उन्होंने बोला था कि राष्ट्रवाद सिद्धांत है, उन्होंने इसको सिद्धांत के रूप में देखा था। तो ये बोल रहे हैं कि गैलेनर ने इन आ, इस जो गैलेनर है उन्होंने अपने दृष्टिकोण को भौतिकतावादी टाइप माना है। उन्होंने बोला है कि कोई भी जो इसकी आधारभूत प्रेरणा के रूप में उन्होंने विचार और सिद्धांत को नहीं रखा है, उन्होंने रखा है, इसे देखा है आर्थिक बलों के संचालन के उत्पादन के रूप में। यह सिद्धांत अनवरत विकास पर आधारित था। वस्तुतः यह अर्थव्यवस्था तभी कायम रह सकती है जब यह विकसित होती रहे। यह अनवरत विकास करने वाली अर्थव्यवस्था ने स्थिर पुरानी व्यवस्था को समाप्त कर दिया। यह अर्थव्यवस्था लगातार चलती रहे, इसके लिए संपूर्ण साक्षरता आवश्यक थी। यह साक्षरता का रूप समतामूलक होना चाहिए था ताकि बड़ी संख्या में अज्ञात तथा एक दूसरे से अपरिचित लोग परस्पर संवाद कर सकें। इस औद्योगिक अर्थव्यवस्था में गतिशीलता थी जो व्यावसायिक और स्थानीय दोनों प्रकार की थी। इस नई अर्थव्यवस्था के कारण लोग अपने संगठित समुदायों से अलग थलग कर एक ऐसी स्थिति में डाल दिए गए जो उनके लिए नई थी और ना उनके उनसे उसका कोई लगाव था।
राष्ट्रवाद की नई अर्थव्यवस्था समतावाद पर आधारित थी। इसने लोगों की प्रतिष्ठा और हैसियत आधारित पदानुक्रम को समाप्त कर दिया। इसने पुरानी संस्कृति, पुरानी संरचनाओं, पुराने पदानुक्रम को भी नष्ट कर दिया। आधुनिक और प्रौद्योगिकी ने नए अर्थव्यवस्था को प्रभावित किया। फलस्वरूप वह इतनी शक्तिशाली हो गई कि पुरानी व्यवस्था की जगह नई सामाजिक व्यवस्था ने ले ली। यूरोपीय समाज में प्रारंभिक मतभेद समाप्त हो गए तथा उनकी जगह इन नई संस्कृति पर आधारित नई रेखा बन गई। मतलब इसमें जो गैलेनर कह रहे हैं वो यही कह रहे हैं कि जो पुरानी चीज़ें थी उनको ख़त्म करके जो नई चीज़ें आ रही हैं, जिसमें जो भी नई आर्थिक आर्थिक मतलब आर्थिक जो भी चीज़ें हैं उनमें उत्पादन हो रहा है या कुछ भी हो रहा है, उनके परिप्रेक्ष्य में ही बात की गई है कि जो पुरानी संस्कृति, पुरानी चीज़ें थी उनको ख़त्म कर दिया गया। ठीक है, और जो जैसे पदानुक्रम के आधार पे जैसे कोई भी किसी को पद मिलता होगा या कुछ भी, उसको ख़त्म करके जो भी मतलब जो प्रौद्योगिकी और आधुनिकता को ही ज़्यादा मायने दिए गए। इस परिवर्तन से राज्य की भूमिका अति महत्वपूर्ण हो गई। नया आर्थिक संसार इतना विशाल हो गया कि इससे सिर्फ राज्य होकर ही प्रभावशाली ढंग से निपटा जा सकता था। राज्य इसे लोगों के समर्थन के कारण प्रभावशाली ढंग से कायम रख रख सका। अब यह आवश्यक था कि राज्य समाज का प्रतिनिधित्व करे। यह सभी एक नए प्रकार की व्यवस्था के लिए था। ये सब कुछ नए प्रकार का समाज ही बन रहा था, क्योंकि इसमें हम देख रहे हैं कि जो भी पुरानी चीज़ों चीज़ें थी उनको छोड़ के जो नया समाज था जिसमें आधुनिकी आधुनिकीकरण हो रहा था उसकी तरफ हम ट्रांसफ़र हो रहे थे, जैसे कृषि से औद्योगिक की तरफ। गैलेनर का यह राष्ट्रवाद का सिद्धांत एक विश्वसनीय सिद्धांत था, परंतु इस सिद्धांत के साथ सबसे बड़ी समस्या है कि इस सिद्धांत का जुड़ाव भारत या सही मायने में अन्य उपनिवेशों के विकास के मामले के साथ नहीं हो पाया। गैलेनर के सिद्धांत की सबसे बड़ी ताकत घटनाक्रम को विशेषिक वैश्विक प्रकृति पर उसकी बहुत अच्छी पकड़ थी। हालांकि यह सिद्धांत एशिया और अफ्रीका के औपनिवेशिक समाज के राष्ट्रवादी अनुभवों को पर्याप्त रूप से व्याख्या करता नहीं प्रतीत होता है। सही मायने में कहा जा सकता है कि यह सिद्धांत पूर्ण रूप से पश्चिमी यूरोप के अनुभवों के आधार पर निर्मित था तथा बाद में सभी मानव मात्र के लिए वैध रूप में व्यापक हो गया। तो इसमें ये कह रहा है कि जो गैलेनर का जो राष्ट्रवादी सिद्धांत था वो एक विश्वसनीय सिद्धांत तो है, ये मान सकते हैं, बट इसमें ऐसा है कि ये जो जैसे भारत या अन्य उपनिवेशिक जो देश थे उनके लिए ये अप्लाई नहीं होता। ये अप्लाई हो रहा था जो बड़े देश थे, मतलब जो जैसे पश्चिमी यूरोप के जो चीज़ें थी उनके ऊपर ये सिद्धांत जो था ये इम्प्लीमेंट हो रहा था, हमारे इस पर नहीं।
तो ये इस ये इस सिद्धांत का कुछ ड्रॉबैक था। सो जो थर्ड सिद्धांत है वो टॉम टॉम नैन का आधुनिकतावादी सिद्धांत। यह सिद्धांत औपनिवेशिक समाज की व्याख्या न्याय संगत ढंग से करता है, मतलब ये सिद्धांत सबसे सही है। उसके सिद्धांत में मुख्य बातें इस तरह थी। यह सिद्धांत आधुनिकतावादी होने के साथ साथ सार्वभौमिकतावादी भी था। जैसे जो गैलेनर का था वो आधुनिकतावादी लग रहा था, ये जो था ये आधुनिकतावादी के साथ साथ सार्वभौमिकतावादी भी था। राष्ट्रवाद राष्ट्रवाद मानव विकास के किसी विशेष चरण का एक अनिवार्य तथा एकीकृत परिणाम है। टॉम नैन का जो आधुनिकतावादी सिद्धांत है वो बोल रहे हैं कि राष्ट्रवाद मानव विकास के किसी विशेष चरण का एक अनिवार्य तथा एकीकृत परिणाम है। नैन राष्ट्रवाद को विश्व तथा पूंजीवाद में अंतर्निहित असमान अविकास के पूंजीवादी रूपांतरण के रूप में देखना देखते हैं। एशिया और अफ्रीका के औपनिवेशिक समाज में शीघ्र ही असमानता के तीव्र अपमान को महसूस किया गया। इन समाजों में संभ्रांत जो बड़ा वर्ग था ने यह कहना शुरू कर दिया कि इस प्रकार की प्रगति का तात्पर्य उनके लिए उपनिवेशवादी वर्चस्व है। पूंजीवाद ने उपनिवेशवाद और साम्राज्यवाद की एक प्रणाली का सृजन किया। उपनिवेश का उद्देश्य लोगों की एक बड़ी संख्या को शासन से अलग रखना था। उन्हें नए तंत्र में शोषण का शिकार होना पड़ा। औपनिवेशिक शासन समाज में इस अपमान ने राष्ट्रवाद को जन्म दिया। तो जो गैल टॉम नैन है वो बोल रहे हैं कि जो जैसे जो औपनिवेशिक शक्तियाँ थी वो दूसरे देशों पे जाके शासन कर रही थी, उसकी वजह से जो बड़ी संख्या में जो लोगों के ऊपर जो भी शोषण हो शिकार हो रहे थे, उसकी वजह से जो औपनिवेशिक समाज था उससे तब जाके राष्ट्रवाद का जन्म होता है। इस युग में पूंजीवाद के दो चेहरे स्पष्ट हो गए। एक ओर जहाँ यूरोपीय विश्व में इससे संपत्ति, समृद्धि और गतिशीलता आई, दूसरी ओर इससे आर्थिक विषमता और उपनिवेश के लोगों का राजनीतिक शोषण हुआ। राष्ट्रवाद ऐसी स्थिति के खिलाफ एक प्रतिक्रिया था। औपनिवेशिक समाज के संभ्रांतों का वर्चस्व, शोषण तथा उनको अलग करने वाली इस स्थिति के खिलाफ होने वाला प्रतिरोध का संगठित करने के लिए यह पहल करनी पड़ी। राष्ट्रवाद लाने में मध्यम वर्ग के बुद्धिजीवियों का भी योगदान था। इन्होंने लोगों की भाषा पर ध्यान केंद्रित किया। इस नई भावना ने संभ्रांतों को बड़े पैमाने पर सामान्य से जोड़ दिया तथा विदेशी वर्चस्व के खिलाफ आम लोगों को एकजुट कर दिया और एक सामान्य संघ के लोग लोगों को तैयार कर दिया। राष्ट्रवाद साम्राज्यवाद के विरुद्ध संप्रभातों और जनसमूहों में संयुक्त संघर्ष की प्रतिक्रिया एक स्वाभाविक उपज था। इस प्रकार नैन का सिद्धांत राष्ट्रवाद की यह एक आवश्यक आधुनिकतावादी सोच है। उनकी यह सोच अन्य आधुनिकतावादी विज्ञानों में से सर्वथा भिन्न है, जिसका ध्यान यूरोप पर केंद्रित होता है। उनका सिद्धांत सामान्य रूप से उपनिवेश विरोधी राष्ट्रवाद तथा विशेष रूप से भारतीय राष्ट्रवाद के लिए एकदम सटीक है। सो, जो टॉम नैन है, इन्होंने यही बोल इन्होंने बिल्कुल सही बात बोली है कि जो भी राष्ट्रवाद का जन्म हुआ है वो इसी की प्रतिक्रिया है कि जो भी जो अंग्रेज़ थे या जो हमारे ऊपर रूल कर रहे थे, जो उसकी वजह से या फिर जो संभ्रांति वर्ग के लोग थे उनके द्वारा जो शोषण हो रहा था आम लोगों का, तो ये उन्हीं के खिलाफ प्रतिक्रिया के रूप में पैदा होता है। सो, ये था हमारा फर्स्ट क्वेश्चन जिसमें राष्ट्र और राष्ट्रवाद के हमने आधुनिकतावादी सिद्धांत पढ़े। सो, अगली नेक्स्ट वीडियो में, क्योंकि ये वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी ऐसे, तो जो नेक्स्ट वीडियो आएगी इस चैप्टर की उसमें हम इसके गैर आधुनिकतावादी सिद्धांतों के ऊपर चर्चा करेंगे। सो, अगर आपको अच्छी लग रही है ये वीडियो तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब my channel, और आगे ऐसी वीडियोस देखने के लिए प्लीज़।